नमस्ते, मैं हूँ doctor Suresh. Teacher education simplified channel में आपका स्वागत है। इस वीडियो में मैं शेयर करने वाला हूँ पंद्रह टिप्स स्कूल और colleges के लिए, खासकर प्रिंसिपल और मैनेजमेंट के लिए, जो अपना YouTube channel शुरू करना चाहते हैं। टिप नंबर वन, आपके यूट्यूब को मैनेज करने के लिए आप किसी किसी टेक्निकल एक्सपर्ट को अपॉइंट करें जो ये सारी चीज़ें देखता रहे। कभी कभी ये होता है कि जो टीचर होता है उसी को अपॉइंट किया जाता है, तो वो टीचर को अपने टीचिंग के साथ इस चीज़ को भी देखना होता है, तो पूरी तरह से टाइम नहीं नहीं दे पाता। हमें ये ध्यान रखना होगा कि हमारा YouTube channel हमारे स्कूल का रिप्रेजेंटेशन करता हो, इसलिए वो बेस्ट हो, इसलिए अलग से टेक्निकल पर्सन को अपॉइंट करना ज़रूरी है। Tip number two, YouTube channel शुरू करते समय अलग से ईमेल आईडी बनाइए जो खास स्कूल का, कॉलेज का हो, और उसी के माध्यम से उससे रिलेटेड आप YouTube channel तैयार कीजिए। अगर ये होता है आप प्रिंसिपल या सुपरवाइजर या किसी टीचर के ईमेल के साथ अगर YouTube channel शुरू करते हैं, अगर वो छोड़ जाते हैं किसी कारणवश, तो आपका YouTube channel भी उनके साथ चला जाता है। इसलिए बेहतर होगा कि आप अलग से एक यूट्यूब जीमेल बनाइए, ईमेल बनाइए, जिसके सहारे से आप YouTube channel शुरू कर सकते हैं। टिप नंबर थ्री, आपके स्कूल का नाम आपके YouTube channel को दीजिए ताकि पेरेंट्स को और सभी को ये समझ में आए कि ये चैनल किस स्कूल का है। टिप नंबर फोर, टीचर्स को आप हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर सपोर्ट प्रोवाइड कीजिए। आप ये मत सोचिए कि टीचर्स के पास मोबाइल है और उसी के वो कर लेंगे, तो उसके लिए कभी-कभी कुछ एडिटिंग सॉफ्टवेयर की ज़रूरत होती है, कभी-कभी कुछ स्टूडियो टाइप एनवायरनमेंट की ज़रूरत होती है। तो जो भी टीचर्स को हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर की ज़रूरत हो तो आप ज़रूर टीचर्स को दें ताकि अच्छे से अच्छे क्वालिटी के वीडियो बने। टिप नंबर पाँच, टीचर को ट्रेन कीजिए। ये मत एक्सपेक्ट कीजिए कि टीचर्स को सारी टेक्निकल चीज़ें आनी ही चाहिए। तो आप दो तरीके के एक्सपर्ट के साथ उनकी ट्रेनिंग करवा सकते हैं, एक पेडागॉजिकल की कंटेंट को किस तरह से डील किया जाए और टेक्निकल के लिए किस तरह को टेक्नोलॉजी को डील किया जाए। तो पहले पूरी तरह से उन्हें ट्रेनिंग दीजिए कि किस तरह के यूट्यूब के वीडियो बनाने हैं, उसके बाद ही आप उनसे अच्छे वीडियो एक्सपेक्ट कर सकते हो। टिप नंबर सिक्स, आपके टीचर्स को आप कॉपीराइट लॉज के बारे में अवेयर कराइए और इसी के साथ जो कम्युनिटी गाइडलाइन है उसी के बारे में भी आप उनको बताइए, जो यूट्यूब के हेल्प सेंटर में आपको मिल जाएगी। उसी के साथ जो कोपा एक्ट है, जो जो बच्चों के वीडियो बनाते समय उसका ध्यान रखना चाहिए। और अगर आपके स्कूल एजुकेशन में बच्चे ही आपके स्टूडेंट्स हैं, मतलब जो जिनकी एज थर्टीन से नीचे है, तो उनको उनके बारे में वीडियो बनाते समय अलग चीज़ें का ध्यान रखना होता है, तो उन उनके बारे में भी आपके टीचर्स अवेयर हो। टिप नंबर सेवन, वीडियो किस तरह से पब्लिश होगा इसका पूरा एक निश्चित टाइमिंग होना चाहिए ताकि उस हिसाब से पेरेंट्स और स्टूडेंट जो उसको वेट करेंगे और उस हिसाब से उनका वीडियो देखने का टाइमिंग एक निश्चित हो जाएगा। ये टाइमिंग देखते समय आप ये भी देखें कि पेरेंट्स का मोबाइल स्टूडेंट को किस वक्त मिलता है और कौन सी ज़्यादा, सबसे ज़्यादा अच्छी समय होती है जिस समय स्टूडेंट वो वीडियो देख सकते हैं। वीडियो पब्लिश करने का एक प्रोसीजर बनाइए, सारे टीचर्स को इसके बारे में बताइए। जैसे कि एक एग्जांपल मैंने दिया है, टीचर्स पहले बनाएँगे वीडियो, उसके बाद सब्जेक्ट हेड हो गए उनको दिखाएँगे ताकि कंटेंट या कुछ भी इशू हो तो वो हैंडल कर सकते हैं। उसके बाद में अप्रूवल के लिए सुपरवाइजर के पास भेजेंगे, सुपरवाइजर के बाद के बाद फिर प्रिंसिपल के पास और फिर उसके बाद ही टेक्निकल हेड के लिए जाएगा ताकि पूरी तरह से क्वालिटी असेसमेंट उसका हो। जब आप वीडियो अपलोड करते हैं तो आपको सारे वीडियो अनलिस्टेड वीडियो रखने चाहिए। वहाँ पे एक स्टेटस होता है कि ये पब्लिक करने हैं या प्राइवेट करना है, अनलिस्टेड करना है। तो इससे फ़ायदा ये होगा कि जो वीडियो आपके टीचर्स ने बनाए हैं वो सिर्फ आपके स्टूडेंट के लिए ही रहेंगे। अनलिस्टेड का मतलब ये होता है कि वीडियो सिर्फ वही लोग देख सकते हैं जिनसे आप लिंक शेयर करेंगे, तो बाकी पब्लिक अनलिस्टेड वीडियो को नहीं देख सकती। तो इससे फ़ायदा ये होगा कि आपका जो टीचर्स का रिसोर्स है वो सिर्फ आपके स्टूडेंट के लिए ही यूज़ होगा। अगर आपके वीडियो पब्लिक होते हैं तो बाकी स्कूल हो सकते हैं, प्राइवेट क्लासेस हो सकते हैं, वो भी उन वीडियो को अपने क्लासेस में दिखा सकते हैं, अपने स्कूल में दिखा सकते हैं। तो आप ये ज़रूर चाहेंगे कि आपके जो वीडियो है वो सिर्फ आपके स्टूडेंट ही देखे, तो आप उन वीडियो को अनलिस्टेड रखिए। टिप नंबर टेन, आपके YouTube channel पर कमेंट डिसेबल होने चाहिए ताकि कोई भी इनडिसेंट कमेंट ना आए। वहाँ पर कोई भी अगर कुछ कमेंट करना चाहे यूज़र या कोई भी तो वो वहाँ पे ना आए। अगर कोई कुछ गलत कमेंट कर देता है तो स्टूडेंट के सामने ना जाए, इसलिए बेहतर होगा कि आप कमेंट डिसेबल कर लीजिए तो स्टूडेंट के सामने कोई भी गलत चीज़ कमेंट सेक्शन में से नहीं जाएगी। टिप नंबर इलेवन, वीडियो का जो टाइटल आप वो डिफाइन कीजिए किस तरह से होना चाहिए। जैसे मैंने एग्जांपल दिया कि उसमें एक स्टैंडर्ड सब्जेक्ट, चैप्टर और पार्ट होना चाहिए ताकि स्टूडेंट्स को जल्दी से पता चल जाए कि ये कौन से स्टैंडर्ड का है, सब्जेक्ट का है, चैप्टर कौन सा है, पार्ट कौन सा है। एक चैप्टर में एक से ज़्यादा पार्ट्स हो सकते हैं, तो मान लीजिए एक चैप्टर के पांच पार्ट है तो स्टूडेंट को पता चलेगा कि कौन सा चैप्टर का कौन सा पार्ट चल रहा है। तो ये स्टूडेंट को वीडियो सिलेक्ट करने में आसानी होगी। टिप नंबर ट्वेल्व, आप अपने टीचर्स को पूरी तरह से हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर का जो सपोर्ट होगा वो पूरी तरह से दीजिए। टिप नंबर थर्टीन, आपके टीचर्स से आप ये बोलिए कि वो वीडियो में कभी दिखे, अपीयर हो, ताकि स्टूडेंट जल्दी से जल्दी और अच्छे तरीके से कनेक्ट हो सके और उन्हें लगे कि ये हमारा वीडियो टीचर्स ने ही बनाया हुआ है, तो एक अलग तरह की ह्यूमन इंटरेक्शन का फ़ायदा मिलता है। टिप नंबर फोर्टीन, वीडियो की जो लेंथ हो, ज़्यादा से ज़्यादा दस मिनट तक हो, अगर ज़रूरत पड़े तो ही उससे आगे जाए, क्योंकि जो अटेंशन स्पैन होता है वो ज़्यादा नहीं होता है। यूट्यूब का जो एवरेज अटेंशन स्पैन है वो दो से तीन मिनट का है। तो दस मिनट फिर भी ज़्यादा है, लेकिन एक कंटेंट या सब टॉपिक कवर करने के लिए दस मिनट मुझे लगता है कि काफ़ी है। आप बड़ी कॉन्सेप्ट को ब्रेक कीजिए और उसको पार्ट में वीडियो बनाइए, वन टू थ्री फोर इस तरह से पार्ट में आप बना सकते हो। ज़्यादा वीडियो लंबी हो जाए तो स्टूडेंट नहीं देख पाते और डेटा कंजम्पशन का भी इश्यू आता है। और टिप नंबर फिफ्टीन लास्ट, आप अपने टीचर्स को इनकरेज कीजिए कि अलग अलग तरह के टेक्निक्स यूज़ करें, ना कि एक सिंपल सा पावर पॉइंट बनाकर उनको प्रेजेंट कर दे, क्योंकि पावर पॉइंट प्रेजेंट करना ये हायर क्लासेस के लिए अच्छा होता है, जहाँ पर आ, कोई रेफरेंस बुक नहीं होता है, वहाँ पावर पॉइंट कंटेंट बेस होता है, वो अच्छा होता है। लेकिन स्कूल स्टूडेंट्स के लिए कुछ इंटरेक्शन उसमें होनी चाहिए, उसमें कुछ एक्सपेरिमेंट होने चाहिए, अलग अलग टीचिंग एड्स होने चाहिए, कुछ पजल्स होने चाहिए, ज़्यादा से इमेजेस होनी चाहिए या फिर वीडियो होने चाहिए, इस तरह का कुछ अलग अलग तरह का मीडिया हो, अलग अलग तरह के इंटरेक्शन हो, इस तरह से अच्छे से अच्छा इंटरेस्टिंग वीडियो टीचर्स ने बनाने चाहिए। इस तरह से मैंने फिफ्टीन टिप्स दिए हैं, ये बेस्ड ऑन मेरे एक्सपीरियंस है। आप इससे आगे भी जा सकते हैं, इससे कम भी कर सकते हैं, इसमें मॉडिफाई भी कर सकते हैं। तो इस तरह से आप अपना एजुकेशनल चैनल जो होगा वो अच्छे से चलाइए और वर्क फ्रॉम होम या फिर लर्न फ्रॉम होम अच्छे से निभाइए। वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।